हाई एवरीवन गुट मॉर्निंग और विल्कम बैक टू मैं यूटिप चनल तो सुबह के डायम उटके घर का जो काम था जाड़ो पुछा करना वो सब किया करने के बाद ब्रेश रेश करके गरम पानी प्या फिर मैं चली गई नहाने जल्दी से नहां दोखे आ गई आके मैं पापके लिए बनाया दलिया को असलेट हो गया था तो जल्दी से डलिया बना के पापको मैं देया आई यां डलिया मुझे काफी अच्छा बनाना आता है अज फिर ना मैं कर रही थी अपना सुबे का breakfast साथ में था डलिया and चाई तो उसी से अपना breakfast किया फिर सोचा कि चलो ठीक है थुरा सा पढ़ ले थी पढ़ने के बाद मैं चले गए kitchen ममी बना रही थी एक करी तो इदर एक बॉल हो रहा था अभी देखो एक बॉल हो चुका हो ले hammy कि फ्राई तो इसे फ्राई जब तक हो रही है तब तक मैं आपना काम कर रही थी आखे देखा आलू को थोडा नमक से करma कर रही थी साथ में इदर एक भी फ्राई हो चुकी थी गाईस तो अभी सबची पकाड़ी है तो तेल में प्यास प्यास नहीं सोरी अद्रक तेशपती देखें आलू देखें अच्छे से फ्राई करना है नमक वगरा देखें फिर ओनियन पेस्ट के साथ जो मसाला है वो सब डाल देना है डालने के बाद इसको करना है फ्राई साथ में इदर हो रहा है राइस और यहां देखो एक करी इस रेडी टू इट देखने में काफी ज़ादा यमी लग रहे है उपर से थोड़ा सा गरम मसाला एट कर दिया फिर मैंने अपना एक वीडियो शूट किया था जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी चेक आउट कर लेना फिर मुझे जाना था थोड़ा बहार तो मैं इदर थोड़ा से कर रहे थी शूप पैसा लिके तो गाईस मैं भी थोड़ा से सामने दुकान में जाड़ी हूँ और मैंने ड्रेस चेंज किया कॉस घर का ड्र और साथ में इदर है बन तो गाईस आप लोग को मैं बता देती हूं ममी को दोपेड के टाइम ना थोड़ा सा चाय पीना होता है और ममी के साथ साथ कभी कबार हम भी पी लेते तो मेरा प्लेट में है इदर भुजिया साथ में बन जो बहुत जादा अच्छा लगा मुझे के साथ खाने में फिर मैंने कर लिए अपना लंच लंच थोड़ा लेट करके किया था बीच में कुछ शुट नहीं किया तो मैंने शेयर ने किया श्याम करें ममा बना रही थी पापर तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है पुरा दिन तो बस थोड़ा बहुत शेयर करती हूं रात क अपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज जल्दी से कर दो बाई, see you in the next वीडियो